Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है और आगे भी आता ही रहेगा। क्यों? क्योंकि हम ये चाहते हैं कि पढ़ाई से संबंधित आपके सामने कोई भी ये परेशानी खड़ी खड़ी ना हो कि मतलब आपको कोई कहीं पे आप कोई क्वेश्चन में अटक गए, कोई चीज़ आपको समझ नहीं आ रही है, ये कैसे होगा, ये क्या हो गया, तो ये सारी जो समस्याएँ होती हैं इनका समाधान आप यहाँ आकर लीजिए और इसमें आपको कुछ भी और किसी तरह की बाधा का इस्तेमाल नहीं नहीं होगा। जैसे होता है ना कि हम कहीं पर जाते हैं तो हमें कुछ पेमेंट करना पड़ता है, तब हमें उस चीज़ वो चीज़ प्राप्त होती है। यहाँ पर आपको ऐसा कुछ नहीं करना, यहाँ पे आना है, अपनी समस्या को लेकर समाधान लेना है और जाना है। इसके अलावा आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करना, ना कोई पैकेज परचेज करना, ना ही कोई कूपन लेना। चुपचाप शांति से आप सारी समस्याओं का हल लेकर यहाँ से जा सकते हैं। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देखते हैं कि आपका कोई भी टेस्ट हो, एग्ज़ाम हो, हर एक चीज़ को यहाँ पर आपको टाइम टू टाइम प्रेजेंट कर दिया जाता है। इवन सीबीएसई भी अगर कोई भी चेंजेस करता है तो भी हम आपको उस उसके बारे में भी बताते हैं। जैसे कि रिसेंटली जो है सीबीएसई ने कुछ चैप्टर्स ऐड किए, कुछ हटा दिए, तो उन सबको भी हमने आपके बता दिया कि कैसे कैसे जो सीबीएसई ने चैप्टर्स ऐड किए हैं वो आपके आएंगे या नहीं आएंगे, सभी कुछ हमने आपको बताया। तो इस तरीके से आप हर एक चीज़ के बारे में अच्छे से जान जाते हैं यहाँ हमारे magnet brains में। तो ये हमारा ही नहीं आपका भी चैनल है, क्योंकि जो चीज़ हमको प्रिय होती है वो हम सबकी ही होती है। तो इसका भाग बने रहिए और एजुकेशन का लाभ उठाते रहिए। <coughs> तो आते हैं हम आज के वीडियो पे। आज का जो हमारा वीडियो है ये है class 9th hindi course a की हमारी बुक है, कृतिका भाग एक के प्रथम अध्याय is jal pralay mein. ठीक है, अब यहाँ पर class 9th में आपको पता है कि हमारे दो कोर्स चलते हैं, Course A और कोर्स बी। तो यहाँ पर जो है अब Course A आपके पास है या कोर्स बी है, इसका डिसीजन आपका स्कूल लेता है। हम्म, अब वो डिसाइड करता है कि आपके यहाँ क्या चलेगा क्या नहीं चलेगा। अगर आपके यहाँ Course A चल रहा है तो आपके पास दो बुक होंगी, एक होगी कृतिका भाग एक और दूसरी है क्षितिज भाग एक। क्षितिज भाग एक हमारी पूर्ण क्या कहते हैं पहली पुस्तक होती है और कृतिका हमारी पूरक पुस्तिका रहती है। उसी तरह का अगर आपके यहाँ कोर्स बी चल रहा है तो आपके यहाँ बुक रहेगी स्पर्श भाग एक और संचयन भाग एक। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम यहाँ Course A करा रहे हैं और हमारी हिंदी की पूरक पुस्तिका है कृतिका भाग एक। तो इसमें हमारे तीन अध्याय दिए हुए हैं, इन तीनों ही अध्यायों को हमने अच्छे से पहले पढ़ा हुआ है। यानी कि आज जो हम पढ़ाने जा रहे हैं पाठ एक is jal pralay mein, ये पाठ हमारे सामने फणीश्वरनाथ रेणु ने रखा है। इस पाठ में उन्होंने हमें क्या बताया था कि किस तरीके से पटना शहर में जो बाढ़ आई थी उसके बारे में उन्हें हमें बताया था। उन्होंने कैसे क्या कहते हैं उनके घर के आसपास पानी आया, वहाँ लोग पानी में किस तरह एंजॉय कर रहे थे, क्या-क्या चीज़ें होती हैं, सभी कुछ उन्होंने इवन ज़्यादा देर पानी में रहने से किस तरीके से आपके पैरों में जो है वो घाव हो जाते हैं, सभी कुछ उन्होंने हमको बताया इस पाठ में। तो यानी कि ये पाठ हमने टोटल अच्छे से पढ़ा हुआ है, यानी कि डिटेल एक्सप्लेनेशन हमने अच्छे से किया है।
फिर उसके बाद हमने क्या किया, उसके बाद हमने जो भी इस चैप्टर में बाद में क्वेश्चंस दिए थे उनको भी हमने कर लिया, यानी कि ncert सॉल्यूशंस भी कर लिया। फिर हमने इसका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन किया, यानी कि हमने इस चैप्टर को फिर से पढ़ा और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस लिए हमने, लिए ना कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, वो भी हमने कंप्लीट कर लिए। फिर उसके बाद हमने इस चैप्टर से रिलेटेड एमसीक्यूज भी कर लिए। अब आ जाता है इस चैप्टर से रिलेटेड कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस को करने के लिए, यानी कि आज हम करा रहे हैं most important questions. ये most important questions क्या है, पिछले कुछ सालों में पूछे गए, जो बार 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 आपसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं उनको हम यहाँ पर लेकर आ गए आपके लिए। ठीक, अब ये सभी क्वेश्चन सब्जेक्टिव है, यानी कि ये हमारी इस चैप्टर से संबंधित तो हैं लेकिन हमारी ncert बुक से संबंधित नहीं है, यानी कि इस पूरे जो चैप्टर हमने पढ़ा है इस जल प्रलय में और कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं ये हम आपके सामने प्रस्तुत कर रहे हैं। तो इसमें ऐसा है कि ये आपके एग्जाम्स के लिए तो आगे काफ़ी हेल्पफुल हैं ही, लेकिन साथ ही साथ जो आपको ध्यान रखना है वो एक चीज़ ये है कि यहाँ पर आपको क्वेश्चन समझने हैं और उनके आंसर्स बनाने के तरीकों को सीखना है, क्योंकि हमेशा हम रटे रटाई चीज़ों को नहीं दे सकते, हमारे सामने क्वेश्चंस बदलते रहते हैं। तो सबसे पहले जो स्किल है आपको क्वेश्चन पढ़ के समझना और आंसर बनाना, ये स्किल में आपको अच्छा होना है। तो ये आपको बार बार प्रैक्टिस से ही चीज़ें आ पाएंगी। तो चलिए ये चैप्टर शुरू करते हैं इस जल प्रलय में के most important questions के साथ में। पहला प्रश्न है, आपदाओं से निपटने के लिए अपनी तरफ से कुछ सुझाव देखिए दीजिए। अब देखिए आपदाएं आती हैं, बाढ़ आती है, आपके भूकंप आते हैं, तूफान आते हैं, पहाड़ी क्षेत्रों में भूस्खलन होता है, बहुत सी ऐसी आपदाएं जो हैं वो आती हैं, जैसे बादल फटना है। तो ये ऐसी आपदाएं हैं, अगर ये आपदाएं होती हैं तो आप अपनी तरफ से सुझाव दीजिए कि क्या हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, बाढ़ एक प्राकृतिक आपदा है। सामान्यतः इस प्रकार की प्राकृतिक आपदाएं आने से पूर्व ही सूचना मिल जाती है। बहुत सी आपदाएं हैं जिन्हें आने से पूर्व सूचना, जब बाढ़ जैसी है तो बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो हमें पता है कि बाढ़ आएगी, लेकिन भूकंप जैसी जो आपदा आती है उसमें हमें पूर्व सूचना नहीं मिलती, ये हर आपदा पर डिपेंड होता है। इसीलिए इस प्रकार से संभावित खतरों से निपटने के लिए दैनिक आवश्यकता की सामग्री, नाव, पेयजल आदि का प्रबंध पहले से ही कर लेना चाहिए। अगर हमको पता है कि भाई बहुत ज़्यादा लगातार बारिश हो रही है तो जाहिर सी बात है कि इस एरिया में बाढ़ आ सकती है, तो इसलिए खाने पीने का काम चीज़ें हैं, पीने का पानी है, खाने का सामान है, पीने का पानी है। आप अगर ना बाढ़ बढ़ जाएगी तो आपको नाव से ही निकलना पड़ेगा, तो नाव का प्रबंध करना, ये सब कर लेना चाहिए। पहले से ही सुरक्षा के प्रबंध कर लेने से स्वयंसेवी संस्थाओं को भी उत्साहपूर्वक पहल करनी चाहिए। अब जैसे क्या होता है, बहुत सारे जो है एनजीओज काम करते हैं ना, जिस स्वयंसेवी जो संस्थान होते हैं वो काम करते हैं, तो उन्हें पता होता है कि भाई इस तरह की आपदा आने वाली है, तो वो भी पहले से रेडी हो जाते हैं। इन सब चीज़ ऐसे स्वयंसेवी संस्थाओं से अगर आप जुड़े हो या जुड़ना चाहते हो तो वहाँ पर या आपका खुद ऐसा कोई संस्थान है तो वहाँ पे भी ऐसी आपदाओं का प्रबंध रखना चाहिए। सरकारी तथा निजी संस्थानों को भी मदद के लिए आगे आना चाहिए। युवा वर्ग को योजनाबद्ध तरीके से जुड़कर सहयोग करना चाहिए। ऐसी बहुत सी गवर्नमेंट या गवर्नमेंट रिलेटेड कंपनी या प्राइवेट कंपनीज होती हैं जो इस आपदाओं के समय में सामने आती भी हैं। हमने देखा है ना कि जैसे कहीं कोई आपदा आ जाए तो उनके लिए भाई खाना, कपड़ा, पैसा, इन सभी के लिए जो है वहाँ से इंतज़ाम किया जाता है। युवा वर्ग को योजनाबद्ध तरीके से जुड़कर से, भाई हमारे जो युवा हैं वो बहुत ही ज़्यादा कैपेबल हैं, ऐसा नहीं कह सकते नहीं, तो उनको भी इन तरह की योजनाओं से जुड़ना चाहिए और प्लानिंग करनी चाहिए कि कैसे कैसे काम किया जा सकता है। व्यक्तिगत स्तर पर आवश्यकता अनुसार स्थान परिवर्तन की व्यवस्था पहले से कर लेनी चाहिए। अगर मान लीजिए कि आपको अपनी जगह चेंज करनी पड़ती है, कि मान लीजिए बाढ़ आ गई है तो आप अपनी जगह अपने घर से निकल के कहीं और जाना चाहेंगे, तो आप कहाँ जाओगे इस चीज़ का प्रबंध भी आपको पहले से करके रखना है। सामानों को ऊपर सुरक्षित स्थान पर रख देना चाहिए, आवश्यक दवाइयों का इंतजाम कर लेना चाहिए। अब हमारे यहाँ ज़्यादातर फर्नीचर है, सामान है, वो ग्राउंड लेवल पे ही रहता है। अगर भाई आपको पता है बाढ़ है तो उस सामान को संभालने के लिए आप ऊपर लेवल पे रख दो, ठीक है ना। जैसे ऊपर कहीं होता है ना, हम लोग यहाँ अलमीरा, कबर्ड्स वगैरह रहती है, तो उन सारे सामान को आप वहाँ पर रख दो, हम्म, ये इस तरीके से रख दो। और भाई बहुत सी ऐसी समस्याएं होती हैं, बहुत से लोगों को बीमारियां होती हैं या हो सकती हैं, जैसे होता है कि भाई डिहाइड्रेशन हो जाएगा या फीवर आ जाएगा या कोल्ड हो जाएगा, या किसी को भाई बीपी का इशू रहता है, किसी को शुगर का इशू है, कोई हार्ट पेशेंट है, तो उन्हें अपनी दवाइयों का इंतज़ाम पहले से करके रख लेना चाहिए, क्योंकि उस समय फिर दवाइयाँ मिलना मुश्किल हो जाता है। तो ये सारे प्रबंध हैं जो हम कर सकते हैं। अब है प्रश्न संख्या दू-, दूसरा क्या है, सबकी जवान पर एक ही जिज्ञासा थी कि पानी कहाँ तक आ गया है। इस कथन से जन समूह की कौन सी भावनाएं व्यक्त होती हैं, इस जल प्रलय के शीर्षक पाठ के आधार पर बताइए। सभी जगह ये था कि भाई पानी कहाँ तक पहुंचा, कहाँ तक, सबको ये क्यूरियोसिटी थी कि पानी कैसे आ रहा है, पानी कैसे आ रहा है। तो सब ये जानना चाहते थे कि आखिर पानी कैसे, बाढ़ कैसे आती है, कहाँ कहाँ तक पानी पहुंचा है, हमारे घर तक कब तक पहुंचेगा। तो ये कुछ जिज्ञासाएं होती हैं जो लोगों को वहां पर होती हैं जब जिस जगह बाढ़ आ रही थी। तो क्या देखिए, पानी आने की सूचना तो प्रसारित हो रही थी मगर पानी अभी तक नहीं आया था। लगता था कि कहीं अटक गया अथवा जहां तक आना था वहीं तक पहुंचकर रुक गया।
यह भी हो सकता है कि तटबंधों के लड़ते हुए इंजीनियरों की जीत हो गई हो या कोई दैवीय चमत्कार हो गया हो। ऐसे अनेक विचार लोगों के मन में उमड़ रहे थे। पानी जाएगा तो किधर से, जब रास्ता यही है। तो अब देखिए क्या है, पानी जैसे बढ़ रहा है, सबको पता है कि बाढ़ आने वाली है, सब अपनी अपनी तैयारी में है और बढ़ रहा है, ये सभी को पता है। लेकिन ये क्या भाई, अभी तक ये घोषणा हुई थी कि भाई इतने बजे तक यहाँ पानी आ जाएगा, लेकिन अभी तक तो आया नहीं। तो क्यों नहीं आया? जो इंजीनियर तटबंध बना रहे थे क्या वो जीत गए और पानी हार गया, या कोई दैवी शक्ति हुई कि एकदम से पानी को कोई और रास्ता मिल गया, वो चला गया, अब शहरों में पानी नहीं आएगा, या पानी जो है जिस स्पीड से बढ़ना चाहिए उस स्पीड से नहीं बढ़ रहा है, या उसको कोई और रास्ता मिल गया। जो कोई भी लोगों के अंदर तमाम ढेर सारे प्रश्न थे उनकी जिज्ञासाओं के कारण, तो वो यही थी, ये सारी भावनाएं उनकी व्यक्त हो रही थी, क्योंकि वो जानना चाहते थे कि आखिर पानी इतना बढ़ने के बावजूद भी वो अभी तक इस जगह तक नहीं पहुंचा, जबकि गवर्नमेंट पहले ही टाइम अनाउंस कर चुकी थी कि इतने टाइम तक ये यहाँ पहुंच जाएगा, लेकिन नहीं पहुंचा। तो ये लोगों की जिज्ञासाओं का कारण बन रहा था। चारों ब्लॉकों के प्रायः सभी फ्लैटों में रोशनी थी, तो उनके जो बिल्डिंग्स थी उनके सभी उसमें जो फ्लैट से सभी जगह बिज लाइट आ रही थी। अब देखिए जब पानी बरस पानी बहुत ज़्यादा बरसता है या बाढ़ आती है तो लाइट कट हो जाती है, लेकिन उनके ब्लॉक के सभी उसमें लाइट्स आ रही थी। कभी जल रही थी तो कभी बुझ रही थी। सभी जगे हुए लोग पानी के आने की प्रतीक्षा कर रहे थे। सभी लोग पानी का स्तर जाकर देख रहे थे। कुछ लोग motor, scooter, tractor, cycle, rickshaw पर तो कुछ पैदल पानी देखने जा रहे थे। और देखने वालों की जुबान पर एक ही जिज्ञासा थी कि पानी कहाँ तक आ गया है। इससे कुछ लोगों में पानी देखने के उत्साह तथा कुछ लोगों में चिंता का भाव दिखाई दे रहा था। तो अब ये क्या है, सबको ये पता था कि पानी बढ़ रहा है लेकिन पानी नहीं आ रहा है, तो हर कोई अपने अपने कन्वेंस से जाकर देख रहा था। सब जागे हुए थे कि हाँ भाई पानी आएगा तो हम देखेंगे कि कैसे बढ़ रहा है। रात में लोग सो नहीं रहे थे, अपने अपने कन्वेंस से बार बार दौड़ के देख देख रहे थे कहाँ तक आया, कहाँ तक आया। तो ये सभी जिज्ञासाएं उस समय लोगों के मन में विद्यमान थी कि कैसे कैसे ये पानी बढ़ता है। कि जो लोग पहले से बाढ़ देख चुके हैं तो उन्हें इतनी जिज्ञासा नहीं रहती, लेकिन जो लोग फर्स्ट टाइम बाढ़ को सामना करते हैं तो उन्हें होता है कि भाई बाढ़ आती है तो कैसे आती है, पानी बढ़ता है तो कैसे बढ़ता है, है ना। तो ये ऐसी बहुत सारी, एकदम से पानी आता है कि धीरे धीरे आता है, आता है तो कितनी तेजी से आता है। तो ये सभी जिज्ञासाएं लोगों के अंदर, ये सारे क्वेश्चंस लेकर वो बार बार पानी के लेवल को चेक कर रहे थे और उसकी स्थिति को चेक कर रहे थे। प्रश्न संख्या तीन है, लेखक ने बाढ़ के पानी को मृत्यु का तरल दूध किससे, क्यों और कब कहा? अब ये बात उन्होंने पानी को तरल दूध बोला। तरल दूध मतलब लिक्विड जो है मृत्यु, जो एक ऐसा लिक्विड जो लोगों के लिए मृत्यु लेकर आता है। तो ये बात उन्होंने किससे, क्यों और कब कही, ये आपको बतानी है। क्या है देखिए, लेखक ने आचार्य जी से बाढ़ के पानी को मृत्यु का तरल दूत इसलिए कहा क्योंकि वह साक्षात देख रहा था कि सड़क के किनारे एक मोटी डोरी की शक्ल में गेहुआ फाग फेन में उलझा पानी तेजी से सरकता चला आ रहा था। अब क्या होता है, पानी आता है तो अपने साथ बहुत सारी गंदगी लेकर आता है, क्योंकि भाई पानी क्या होता है जब बढ़ता है तो वो धीरे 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 पानी जो है वो लेकर बढ़ेगा, बढ़ेगा ना, गंदगी को लेकर आगे बढ़ेगा। तो वही उसके साथ क्या होता है, जब पानी आगे बढ़ रहा होता है तो बहुत सारा फेन, झाग और गंदगी होती है। तो आचार्य जी जो उनके साथ थे तो वो उनको बता रहे थे कि देखिए वो कैसे भयानक रूप लेकर आ रहा है, जैसे मृत्यु का दूत आता है ना, उसको देख के हम लोग डर जाते हैं। तो वो धीरे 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 सरक रहा था अपने आगे बहुत सारी गंदगी और झाग लेकर, जिसे देखकर वह भयभीत हो गया और कहा कि आचार्य जी आगे जाने की जरूरत नहीं, वो देखिए आ रहा है मृत्यु का तरल दूत। तो ये किस तरीके से उन्होंने बोला, क्योंकि हम लोग वो पानी का लेवल चेक करने जा रहे थे, उनका आगे जाने की जरूरत नहीं, वो देखिए मृत्यु का तरल दूत आ रहा है। वास्तव में बाढ़ का यह जल अनेक जीवों को बेघर कर देता है। सही सही बात है भाई, हम लोग तो अपने घरों में रह रहे हैं, अब पानी जब बढ़ता है तो क्या होता है, वो ज़मीन के अंदर भी जाता है, उसके कितने जीव होते हैं, चूहे हैं, मेढक हैं, सांप हैं, कितने जो ग्राउंड लेवल पे खरगोश है, ये सब जो अंदर रहते हैं, इनके घरों को में पानी भरता है, वो लोग बेचारे बेघर हो जाते हैं। हम लोग भी तो होते हैं, वो भी जीव जंतु भी होते हैं, सभी होते हैं। उन्हें उजाड़ देता है। कई प्राणी तो पानी में बहकर मौत की नींद में सो जाते हैं। चूंकि बाढ़ का जल कई लोगों के विनाश या मृत्यु का कारण बन जाता है, इसीलिए लेखक ने इसे मृत्यु का तरल दूत कहा है, क्योंकि ये सिर्फ मनुष्यों के लिए नहीं, सभी प्राणियों के लिए मृत्यु का कारण लेकर आता है। क्योंकि भाई देखिए, जो जमीन पे रह रहे हैं वो तो इस पानी को फेस करेंगे ही करेंगे, लेकिन जो जमीन पे नहीं रह रहे उनके भी भोजन के बहुत सारे सोर्सेस खत्म हो जाते हैं इन पानी के आ जाने से। क्या होता है, हरियाली तबाह हो जाती है। जब हरियाली तबाह होती है तो जो पशु हैं, पक्षी हैं, उनको खाने के लिए आहार नहीं मिलता है, तो और जानवरों को भी बहुत दिक्कत होती है, मनुष्यों को भी होती है। तो इस तरीके से ये उन और बहुत से जानवरों को तो मार देता है। तो इसीलिए हमारे लेखक ने इसे मृत्यु का तरल दूत कहा है। प्रश्न संख्या चार है, रिक्शे वाले को लेखक रेणु जी ने बहादुर क्यों बोला? अब वो रिक्शे पे बैठ के वो निकले थे भाई देखने के लिए कि पानी कहाँ तक पहुंचा, तो वही मैगजीन भी ले लेते, पान की दुकान में भी खड़े हो जाते। तो ये रिक्शे वाले को वो बहादुर किस लिए बोल रहे हैं? तो देखिए क्या है, लेखक फणीश्वरनाथ रेणु जी बाढ़ का पानी देखने के लिए कॉफी हाउस जाना चाह रहे थे। तो एक रिक्शे वाले ने बताया कि वहां अब तक काफी पानी आ गया है, यानी कि वो देख रहे थे कि सब लोग बोल रहे थे कॉफी हाउस तक पानी आ गया आ गया, तो उन्होंने बोला चलो हम भी देखते हैं। तो रिक्शे वाले ने बोला कि नहीं, वहाँ अभी तक बहुत सारा पानी आ गया है। तो एक रिक्शे वाले ने बताया कि वहां अब तक काफी पानी आ गया होगा।
लेखक रेणु जी और उनके मित्र पानी देखना चाहते थे, इसलिए वे रिक्शे में बैठकर पानी देखने चल पड़े। मार्ग में और भी कई लोग बाढ़ का पानी देखने के लिए जाते हुए मिले कि मतलब वो रिक्शे पे बैठे, वो और उनके मित्र जा रहे थे। रास्ते में उन्होंने देखा कि भाई हम तो रिक्शे से जा रहे हैं, लेकिन और भी बहुत से लोग हैं जो उस पानी को देखने के लिए कॉफी हाउस की तरफ जा रहे हैं। कॉफी हाउस के पास पानी बड़ी तेजी से सरकता आ रहा था, मतलब बहुत तेजी से बढ़ रहा था। अब लेखक रेणु जी डर के कारण आगे नहीं जाना चाहते थे, परंतु रिक्शे वाले ने साहसपूर्वक कहा कि चलिए थोड़ा और आगे चलते हैं। वह बड़ी निडरता के साथ बाढ़ में भी आगे जाने की बात कर रहा था, इसलिए लेखक रेणु जी ने रिक्शे वाले को बहुत बहादुर कहा कि भाई जब हमारे लेखक और उनके मित्र रिक्शे में बैठ गए और आगे जाने लगे कि चलो भाई चलते हैं, देखते हैं कहाँ तक है। जब कॉफ़ी हाउस तक देखा तो बड़ी तेज़ी से पानी बढ़ रहा था, तो हमारे लेखक डर गए कि अरे बाप रे, ये पानी आ रहा है, आगे आ रहा है, अब यहीं पे रुक जाते हैं। तो उन्होंने रिक्शे वाले से बोला कि ठीक है यहीं रुक जाओ। लेकिन रिक्शे वाला बोला अरे भैया अभी कितना है, चलो और थोड़ा और आगे बढ़कर देखते हैं। तो बाढ़ के बढ़ते पानी में भी वो रिक्शे वाला रिक्शा चलाने को तैयार था, इसलिए उन्होंने उसको बहादुर बोला। एक होता है कि भाई हिम्मत होना, हमारे लेखक हिम्मत हार गए, लेकिन उस रिक्शे वाले के पास हिम्मत थी कि नहीं हम आगे बढ़कर देख सकते हैं। तो ये उनको उस रिक्शे वाले की बहादुरी लगी और इसीलिए उन्होंने उसको बहादुर कहा। प्रश्न संख्या पांच है, लेखक ने अपने मित्र से क्यों कहा कि पहचान लीजिए यही है वह आदमी? ये बात उन्होंने क्यों बोली थी अपने मित्र से? तो देखिए क्या है, लेखक और उनके साहित्यिक मित्र गांधी मैदान से गुजर रहे थे। पटना का बहुत बड़ा मैदान है गांधी मैदान, वहां उसके पास से गुजर रहे थे। तब एक अधेड़ गंवार व्यक्ति जोर से बोल उठा कि जब दानापुर डूब रहा था तब पटना के लोग पलट कर देखने भी नहीं आए थे। ये सुनकर लेखक को लगा कि जिस आम आदमी की तलाश साहित्यिक गोष्ठियों में होती रहती है वह यही वही आम आदमी है जो दानापुर और उत्तर बिहार के बाढ़ग्रस्त इलाकों की चिंता करता है। तो अब क्या हुआ कि भाई पटना से दानापुर ज़्यादा दूर नहीं है, कनेक्टेड ही है, आप काफ़ी पास ही देखोगे उसके। तो जब दानापुर में बाढ़ आई तो पटना वालों ने इतना कुछ इंटरेस्ट नहीं लिया। तो इस बात से दानापुर वाले, भाई होता ना कि भाई आपके पास की सिटी है तो आप कम, आप लोग जो है उनकी मदद करिए, लेकिन उन्होंने कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया पटना वालों ने। तो वो जब वो व्यक्ति जो दानापुर वाला था वो पटना में था, तो जब हमारे मित्र, हमारे लेखक और उनके मित्र जा रहे थे, अब दोनों साहित्य से रिलेटेड थे, तो उन, वो आदमी चिल्ला उठा कि भाई जब दानापुर डूब रहा था तो तुम पटना वालों ने ध्यान नहीं दिया, उन्होंने मदद नहीं करी, कुछ नहीं किया। तो हमारे लेखक जो हैं बोलते हैं यही वो आदमी है जिसकी हमें तलाश थी। अर्थात देखिए साहित्य में जो स्पष्ट वक्ता होता है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। तो आम आदमी स्पष्ट रूप से बोले ये ऐसे बहुत कम मिलते हैं, क्योंकि आम आदमी पीछे छिपकर तो बोल सकता है लेकिन वो फ्रंट में नहीं आता कि वो अपनी बात को बोल सके।
तो ये एक ऐसा आदमी था जो फ्रंट में आकर पूरे अच्छे से एलिगेशन लगा रहा था कि पटना वालों ने ऐसा काम किया, दानापुर वालों की हेल्प नहीं करी। तो ये उस आदमी को देखकर उन्होंने बोला कि ये एक यही आदमी है जिसे हमें साहित्य में इसकी ज़रूरत पड़ती है, अर्थात एक ऐसा व्यक्ति जो सत्य के दर्शन करा सके और हम उसको जो है अपने साहित्य में शामिल कर सकें। उसमें एक प्रकार का आक्रोश भी भरा है जो मनुष्य से मनुष्य को अलग करने की मानसिकता से उत्पन्न होता है। यानी कि आप एक अच्छी सिटी से होते हैं तो हमारे अंदर एक मानसिकता आ जाती है, नहीं भाई हम तो बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटी से हैं, छोटी सिटीज़ में अरे ऐसे लोग रहते होंगे। एक ये जो मानसिकता है वो डेवलप हो जाती है बड़े शहरों के लोगों के साथ में, तब वो छोटे लोगों को बड़ी हिकारत की नज़रों से देखते हैं। तो ये मानसिकता के प्रति वो गुस्सा उस समय उस आम व्यक्ति के मन में था कि भाई जब हमें मदद की ज़रूरत थी तो तुमने मदद नहीं करी, आज देखो तुम्हारे शहर में इतनी मुसीबत आई हुई है। तो ये चीज़ वहां पर सामने साफ दिखाई दे रही थी। प्रश्न संख्या छह, कौन सा समाचार दिल दहलाने वाला था, उस समाचार का कैसा प्रभाव दिखाई पड़ा? अब क्या था जो दिल दहलाने वाला, क्या था? जो प्रसारण केंद्र था रेडियो का, वहां पर पानी भर गया था शाम के समय। ये एक दिल दहलाने वाली खबर थी। देखिए क्या है, शाम को साढ़े सात बजे जब आकाशवाणी के पटना केंद्र से स्थानीय समाचार प्रसारित किया गया कि स्टूडियो की सीढ़ियों तक पानी पहुंच गया है। अब समाचार केंद्र था, वहां भी, भी पानी पहुंच गया, तो ये खबर वहां से प्रसारित की जा रही थी और किसी भी समय स्टूडियो के अंदर पानी घुस सकता है। ये बात जो है रेडियो में प्रसारित की गई कि स्टूडियो, आकाशवाणी स्टूडियो के सीढ़ियों तक पानी आ गया है और अंदर घुसने वाला है। पान की दुकान के सामने खड़े लोग चुपचाप इस समाचार को सुन रहे थे। यह समाचार दिल दहलाने वाला था। सभी डर गए थे, सबके चेहरे पर भय साफ साफ झलक रहा था। मतलब सभी अच्छे से डरे हुए थे कि भाई अगर रेडियो स्टेशन तक पानी पहुंच गया है तो जाहिर सी बात है पटना शहर जल्दी ही डूब जाएगा। तो ये सुनकर सभी को अंदर तक डर लग गया था। लेकिन थोड़ी ही देर में सब लोग, लोग सहज हो गए। भाई जब समाचार सुना तो सबको डर हुआ, लेकिन फिर धीरे धीरे सब लोग हाँ पानी है, आ रहा है, बढ़ रहा है, बोलते ना एक कोई चीज़ होती है हम धीरे धीरे हैबिचुअल, कोई चीज़ नहीं होती है तो थोड़ा सा अटपटा लगता है, लेकिन फिर हम धीरे धीरे हैबिचुअल हो जाते हैं। जब लेखक पानी देखकर लौट रहा था तो लोगों के चेहरे शांत भाव में दिखे। वे लोग रोज की तरह निश्चित भाव से हंसने और बोलने में लग गए। दुकानदार अपना सामान नीचे से उठाकर ऊपर करते दिखाई दिए। तो जब ये समाचार प्रसारित हुआ कि भाई आकाशवाणी स्टूडियो की सीढ़ियों तक पानी आ गया है और जल्दी ऊपर बढ़ जाएगा, स्टूडियो डूब जाएगा, तो सभी डहले। लेकिन थोड़ी देर बाद उस समाचार से सब सहज होकर अपने जो रूटीन के काम होते हैं उनमें लग गया, हंसना बोलना जो काम करना। और दुकानदार जो है जब बाढ़ का पानी आएगा तो उससे अपना सामान बचाने के लिए वो उसे ऊपर रखने के लिए लग गए थे।
अब आ गए हम प्रश्न संख्या सात पर। यहाँ क्या दिया है? मुहर्रमी सूरतें बनाना एक सामान्य मानवीय गतिविधि है, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर मुहर्रमी सूरतें बनाने से तात्पर्य क्या है और ये एक बहुत ही सामान्य गतिविधि, मानवीय गतिविधि मानी जाती है, ये है। तो देखिए क्या लेखक ने मुहर्रमी सूरतें का प्रयोग स्वयं के लिए और अपने मित्र के लिए किया है। लेखक ने मुहर्रमी सूरतें अर्थात उदास एवं निराश भाव युक्त चेहरा इसलिए कहा है, मतलब निराशा से भरा जो चेहरा होता है उसे मुहर्रमी सूरतें बोला गया है। और ये सूरतें किसकी हैं? हमारे लेखक और उनके मित्र की। विनाश लीला देखकर उनका मन दुखी हो गया था। ऐसा लगता था मानो मुहर्रम का दिन हो। मुहर्रम का दिन मातम के दिन माना जाते हैं और चारों तरफ जो है वो उदासी छाई थी, क्योंकि पानी बढ़ रहा था और लोगों को इस चीज़ से तकलीफ हो रही थी, तो सभी उदास थे। तो इसलिए जो है मुहर्रमी वातावरण, जो उदासी का वातावरण उन दोनों होता है, वैसा लग रहा था। वहां खड़े अनुत्साहित और जिज्ञासी लोगों के बीच में इनके चेहरे लग, अलग लग रहे थे। मतलब वहां पे बाकी सब लोग तो बड़े उदास थे, लेकिन इन दोनों के चेहरे बड़े लटके थे, तो इसलिए और उदासी दिख रही थी। मुहर्रम उदासी, निराशा, शोक आदि का पर्याय है, क्योंकि उस टाइम मातम मनाया जाता है। यहाँ चूंकि लेखक और उनके कवि मित्र अत्यंत दुखी, शोकाकुल और निराश एवं उदास थे, इसलिए उनके चेहरों को इसका भाव स्पष्ट रूप से दिख रहा था, जबकि कई इर्द गिर्द खड़े अन्य लोग अत्यंत सहज और उत्साहित एवं जिज्ञासु थे। मतलब आसपास के लोगों को इस चीज़ का इतना फर्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन हमारे जो लेखक थे और उनके मित्र जो थे वो बहुत ही उदास थे। अब चूंकि मुहर्रमी सूरतें इसलिए बोला गया क्योंकि मुहर्रम का दिन जो है, जो दिन होते हैं वो थोड़े शोक और निराशा, उदासी के दिन होते हैं, तो वहाँ पर मातम मनाया जाता है। तो उस दौरान जो है लोगों के चेहरे बड़े उदास रहते हैं, बहुत सारे लोग अपने आप को हर्ट करते हैं, रोते हैं, तो ये चीज़ें होती। तो ऐसा ही उदासी भरा चेहरा हमारे लेखक और उनके मित्र का बना हुआ था, इसीलिए उनको मुहर्रमी सूरतें कहा गया, क्योंकि आसपास जितने भी लोग थे उनकी सूरतें ऐसी नहीं थी, लेकिन हमारे लेखक और उनके मित्र की थी। अब आ गए हम प्रश्न संख्या आठ पे। क्या है? आधारभूत मानवीय प्रकृति को मुसहरी लोगों के आधार पर स्पष्ट कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा, आधारभूत मानवीय प्रकृति को, जो हमारी जो बेसिक नीड्स होती हैं, जो प्रकृति से मिलती हैं, वो आपको मुसहरी लोगों के आधार पर बताना है। अब मुसहरी बस्ती क्या होती है? जो चूहों को खाती हैं उनको बोला जाता है, ठीक है। तो यहाँ क्या दिया है? मुसहरी मुसहर जाति की एक बस्ती को कहा गया है जिनका संबंध आदिवासियों से होता है। ये अपना जीवन यापन पत्तल और दोने बनाकर करते हैं। तो ये अपने घर में जो कुटीर उद्योग लगाते हैं उसी से ये इसका पालन करते रहते हैं। जैसे दोने बनाना, पत्तल बनाना, इसी से उनकी रोजी रोटी चलती रहती है।
ये लोग इतने जिंदा दल होते हैं कि प्राकृतिक आपदा भी इनकी हंसी खुशी प्रभावित नहीं कर पाती, क्योंकि भाई ये लोग प्रकृति से जुड़े लोग हैं, तो इसलिए ये जो आपदाएं होती हैं ये सब उनको इतनी अफेक्ट नहीं करती। क्यों? क्योंकि वो प्रकृति से अपना जीवन यापन करना अच्छे से जानते हैं। वह, लेखक वहाँ मुसहरों की बस्ती पर अपने सेवा दल के साथ राहत बांटने गया था। यानी कि जब बाढ़ आई, तो ये अभी की जब पटना में आ रही है नहीं, उससे पहले जो बाढ़ आई थी उसकी बात कर रहे हैं। तो एक बार जब वहाँ बस्ती में बाढ़ आई तो वो अपने दल के साथ गए थे वहाँ लोगों में राहत सामग्री बांटने के लिए, क्योंकि पता चला था कि लोग भूख के कारण चूहे और मछली भून कर खा रहे हैं, कि वहाँ कुछ था नहीं तो वो चूहे और मछलियाँ भून कर खाने लगे थे। उसने वहां देखा कि एक मंच बना हुआ था, बलवाही नृत्य हो रहा था, वो जो उनका आदिवासी नृत्य होता है, उनको लगा कि वहां सभी उदास होंगे, उनको खाने के लिए नहीं है, लेकिन वहां देखा तो वहां सब लोग नाच गाने में लगे थे, बलवाही नृत्य हो रहा था। एक काला कलूटा नट लाल रंग की साड़ी पहने हुए रूठी हुई दुल्हन का अभिनय कर रहा था और पुरुष नट उसे मना रहा था। अब देखिए, इतनी जहां पर हमें पता चला था कि लोग खाने के लिए नहीं है, लोग चूहे और मछलियाँ भून के खा रहे हैं, तो वहां पर वो लोग जब सेवा बांटने गए तो उन्हें लगा कि सब आसपास का माहौल बहुत ही जो है उदासीपूर्ण होगा, लोग बहुत विलाप कर रहे होंगे, लेकिन यहाँ था नृत्य हो रहा था, एक आदमी जो है वो स्त्री के वेश में था, रूठी हुई स्त्री के वेश में, जिसे उसके हस्बैंड बना रहा है, ऐसा कुछ अभिनय हो रहा था। ढोलक और मंजीरे की ताल पर आंदोलन उत्सव मनाया मना रहे थे। कीचड़ पानी से लथपथ भूखे प्यासे नर नारियों का झुंड मुक्त भाव से खिलखिला रहा था। मतलब बाढ़ था, बाढ़ में चारों तरफ कीचड़ हो जाता है, वो कीचड़ से लथपथ थे, लेकिन उसी कंडीशन में वो लोग आराम से नाचने गाने का काम कर रहे थे। तो प्राकृतिक आपदाओं में भी अपने लिए रास्ता खोज कर उसे ठीक से निभाने से कारण वो सभी बल जो क्या कहते हैं आपके मुसहरी लोग थे, वो बहुत ही अच्छे से रह रहे थे। प्रश्न संख्या नौ है, गांव के लोग नाव के अभाव में क्या कर रहे थे? इस जल प्रलय के आधार में पाठ के आधार पर बताइए। तो अब क्या था, नाव नहीं थी, तो उस कंडीशन में गांव के लोग क्या कर रहे थे? केले का जो तना होता है वो थोड़ा हैवी होता है और ऐसे बोटनुमा होता है, तो लोग उसमें से जो है वो नाव बना बना के अपना काम चला रहे थे। देखिए क्या है, गांव के लोग नाव के अभाव में केले के पौधे का भेला बनाकर किसी प्रकार अपना काम चला रहे थे। जब उन्होंने देखा कि जमींदार के लड़के ऐसे संकट काल में भी हारमोनियम तबला लेकर जल विहार करने निकले हैं, तो ग्रामीणों ने उनकी नाव छीन ली, हालांकि इसमें थोड़ी मारपीट भी हुई। अब देखिए ग्रामीण लोग, वो लोग आप पानी से पार पाने के लिए तरह तरह से नाव से जुगाड़ कर रहे थे, और जमींदार का बेटा जो सभी संपन्न था वो इस बाढ़ को एंजॉय करने में लगा हुआ था। वो नाव लिया, उसमें हारमोनियम तबला रख के वो संगीत चला बजाता हुआ। भाई पहले ये थोड़ी ना होता था भाई हमने अपना टेप रिकॉर्डर ले लिया, ब्लूटूथ स्पीकर ले लिया और लेकर चल दिए, नहीं तो वो अपना हारमोनियम तबला लेकर बजाते हुए एंजॉय कर रहा था।
ये बात गांव वालों को बहुत बुरी लगी कि भाई हम इतनी तकलीफ में हैं, हमें नाव चाहिए और ये नाव अपनी एंटरटेनमेंट के लिए यूज़ कर रहा है, हमें अपनी ज़रूरतों के लिए चाहिए। तो इससे गांव वालों ने मार पीट के जो है वो नाव छीन ली थी। तो ये काम किया था नाव के अभाव में। प्रश्न संख्या दस है, अत्यधिक चिंता की स्थिति में व्यक्ति को नींद नहीं, स्मृतियां आने लगती हैं, क्यों? अब क्या होता है, जब हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि किसी भी बात को लेकर हम परेशान होते हैं तो हमें नींद नहीं आती। तब क्या होता है, हमें पुरानी यादें आने लगती हैं, हम पुरानी चीज़ें अपने या आने वाले भविष्य के बारे में सोचने लगते हैं, या जो चीज़ें हमने गलत करी हैं या हमारे जीवन की बहुत अच्छी यादें हैं, उन सभी में हम खो जाते हैं। तो जिस दिन बाढ़ का पानी बढ़ रहा था ना, उस समय हमारे लेखक को नींद नहीं आ रही थी। तो देखिए क्या है, चारों ओर बाढ़ आने का शोर मचा हुआ था। ऐसे में लेखक फणीश्वरनाथ रेणु जी की आंखों से नींद उड़ गई थी। उनका मन आशंकित तथा बाढ़ की विभीषिका से ग्रस्त था। वो बाढ़ को फेस कर रहे थे तो वो डरे हुए थे, इसलिए डर के कारण उनको नींद नहीं आ रही थी। उन्हें भूली बिसरी यादें आने लगी। भूली बिसरी मतलब जो पहले की यादें हैं वो आने लगी। पुरानी स्मृतियां उनके सामने छाने लगी। वस्तुतः आपत्ति काल में मानसिकता या दृष्टिकोण में पर्याप्त परिवर्तन आ जाता है। यानी कि जब हम मुसीबत में होते हैं तो हमारी सोच में, हमारे कार्यकलापों में बहुत हद तक जो है वो बदलाव आने लगता है। अपने सामने विपत्ति को देखकर व्यक्ति अपनी अतीत को याद करने लगता है। हमारे सामने अगर मुसीबत होती है तो हम क्या करते हैं, जो हमारे पुराने जो समय अच्छा बीता है हम उसको याद करने लगते हैं। उनकी मानसिकता नॉस्टैल्जिक यानी कि उदासीन हो जाती है। बाढ़ की इस विभीषिका को देखकर उनको चिंता के कारण नींद नहीं आई, अपितु पुरानी स्मृतियां आने लगी। तो हम यहाँ पर कहते हैं ना, टेंशन हो जाता है, तो उस कारण से क्या होता है, हम थोड़ा उदास से हो जाते हैं और उस उदासी में हमारी नींद गायब हो जाती है। तो यही चीज़ हमारे लेखक के साथ हुई। अब वो बाढ़ आ रही है, इसके कारण वो कुछ ज़्यादा ही डर गए थे और डरने के कारण क्या है, उनको नींद नहीं आ रही थी। नींद नहीं आ रही थी तो जो पुरानी बातें हैं वो उन सारी चीज़ों को याद कर रहे थे। प्रश्न संख्या ग्यारह है, चिंता एवं जिज्ञासा की अधिकता में व्यक्ति रोमांचक कल्पना करने लगता है, पाठ के आधार पर बताइए। मतलब जब हम चिंता हो जाते हैं तो बहुत सारी रोमांचकारी घटनाओं को इमेजिन करने लगते हैं, वो आपको यहाँ बताना है। तो देखिए क्या है, लेखक बाढ़ के पानी का इंतजार करता हुआ सो नहीं पा रहा था। जब पानी धीरे धीरे बढ़ रहा था, उन्हें पता था कि भाई हमारे घर में इतने समय तक पानी आ जाएगा, बाढ़ अब आ रही है तो हमारे घर में पानी भर जाएगा। तो ये एक जो टेंशन थी, उस टेंशन के कारण वो सो नहीं पा रहे थे।
उन अनेक भूली बिसरी यादें उसे परेशान करने में लगी थी। लेखक ने सोचा कि इससे अच्छा है आंखें मूंद कर सफेद भेड़ों के झुंड देखने की चेष्टा की जाए। उज, उजले उजले सफेद भेड़, सफेद भेड़ों के झुंड, किंतु सारे उजले झुंड काले हो जाते। अब कहते हैं ना, जब आपको नींद नहीं आए तो काउंट द शीप्स, ठीक है ना, बोलते हैं ना काउंट द शीप, तो वही वो जो है वो झुंड काउंट करने लगे, एक झुंड, दो, तीन, वो हम कल्पना करने लगे, लेकिन धीरे धीरे वो सभी गायब हो जाते थे। वस्तुतः लेखक का उद्देश्य यह स्पष्ट करना है कि बाढ़ जैसी आपदा के कारण व्यक्ति जब अत्यधिक चिंतित चिंतित एवं उत्सुक रहता है तो वह मनोवैज्ञानिक दृष्टि से बेसिर पैर की बातों के बारे में सोचने लगता है। इसके माध्यम से लेखक सिर्फ व्यक्ति के अंदर की व्यग्रता एवं चिंता की भावना को दर्शाना चाहता है। तो कहने का मतलब है कि जब हम बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, तो नींद नहीं आती, जो हमारे लेखक के साथ हो रहा था, हम लोग के साथ भी होता है, हम लोग भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए तो नींद नहीं आती। अब नींद नहीं आती तो उस नींद को बुलाने के लिए कुछ ऐसी हरकतें की जाती हैं जो एक हम प्रैक्टिकली अगर एक समझदार व्यक्ति के तौर पर सोचे तो शायद हम नहीं करेंगे। तो वो सारे काम हम करने लगते हैं कि हाँ, हम आंखें बंद कर लेते हैं, हम इसके बारे में सोचते हैं तो नींद आएगी, हम उसके बारे में सोचते हैं तो नींद आएगी। तो ये सारे काम हमारे शुरू हो जाते हैं। अब जैसे यहाँ पे इन्होंने काउंट द शीप, शीप जो, जो भेड़ का झुंड होता है उसमें हमने जो है वो भेड़ें काउंट करना शुरू किया। अब ये चीज़ें हम लोग कहाँ देखते हैं, आप देखो ये कार्टून्स में दिखाते हैं। कार्टून में कोई होता है ना, वो शीप काउंट करता है, एक शीप कूद के आती है वो वन, फिर दूसरा कूद के आती है तो टू, इस तरीके से वो काउंट करता है ना। तो ये सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो हम जाहिर तौर पे लॉजिकली नहीं कहते। तो ऐसे सारी चेष्टाएं व्यक्ति थोड़ा टेंशन में करने लगता है। प्रश्न संख्या बारह है, प्राकृतिक आपदा से निपटने की तैयारी में मानवीय आवश्यकताओं का ध्यान कैसे रखा जाता है? इस जल प्रलय पाठ के आधार पर बताइए। क्वेश्चन समझिए, जब प्राकृतिक आपदा आती है, जैसे कि यहाँ पर बाढ़ आई है, जब आती है तो हम यहाँ पर किस तरह की तैयारी करते हैं जो हमारी मानवीय आवश्यकता है। मानव होने के नाते खाना, पानी और सूखी जगह, ये ऐसी चीजें होती हैं जो हमें ज़रूरत होती हैं। तो उन सभी चीज़ों का हम कैसे इंतजाम कर सकते हैं, हमें पाठ के हिसाब से बताना है। तो देखिए क्या है, लेखक फणीश्वरनाथ रेणु जी पटना के राजेंद्र नगर इलाके में अपने परिवार के साथ रहते थे। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में जब पटना में बाढ़ आई थी तो उनका राजेंद्र नगर का इलाका भी बाढ़ के पानी में डूब गया था। वहां छाती तक पानी आ गया था, छाती तक मतलब इतना चेस्ट तक, यहाँ तक पानी आ गया था। लोग छोटी-छोटी आवश्यक वस्तुओं, वस्तुओं जैसे ईंधन, आलू, मोमबत्ती, सिगरेट, दिया सिलाई, पीने का पानी, कंपोस्ट की गोलियां आदि के लिए भी परेशान हो रहे थे। अब ये हमारी बेसिक नीड है। अब आलू क्यों है? खाने के लिए। ईंधन यानी कि अब खाना को पकाने के लिए हमें चाहिए, जैसे लकड़ी है, और मिट्टी का तेल है, स्टोव है, ये सारी चीज़ों का इंतज़ाम करना, मोमबत्ती रात के लिए, सिगरेट एक बेसिक नीड है वो, दिया सिलाई अर्थात माचिस, पीने का पानी, ये कंपोस्ट की गोलियाँ, कंपोस्ट की गोलियाँ जो होती हैं वो जैसे हम लोग वेस्ट आउट करते हैं ना, तो उसको कंपोस्ट, उसको कम करने के लिए जो रहती हैं वो के लिए लोग जद्दोजहद कर रहे थे कि ये बेसिक नीड्स है, इन्हें हमें अपने पास रखना चाहिए। दुकानें और बाजार बंद थे क्योंकि बाढ़ आ रही थी तो सभी ने अपनी दुकानें और बाजार बंद रखे थे। राजभवन, मुख्यमंत्री निवास और कॉफी हाउस में भी पानी भर गया था। लोगों में बाढ़ का पानी देखने की उत्सुकता बढ़ गई थी और वे बाढ़ देखने इधर उधर जा रहे थे। लेखक ने इससे पहले बाढ़ की ऐसी विनाश लीला कभी नहीं देखी थी। तो अब ये जो बेसिक नीड्स थी, हम ये ध्यान रखते कैसे हमने ध्यान रखा, सारी ये सारी चीज़ें हमने इकट्ठा करी। हम इसके अलावा बाढ़ का भी अंदाज़ा ले सकते हैं कि बाढ़ कैसा बढ़ रहा है, जैसे हमारे लेखक ने लिया। अब लेखक हमारे ज़्यादा डरे थे क्योंकि इससे पहले उन्होंने बाढ़ की ऐसी विनाश लीला कभी पहले देखी ही नहीं थी, वो पहली बार इस बाढ़ का सामना कर रहे थे। प्रश्न संख्या तेरह है, बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाएं मानव समाज को किन किन रूपों में प्रभावित करती हैं? किन्हीं दो की चर्चा करते हुए संक्षेप में बताइए। अब क्या है, बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाएं जो आती हैं वो मानव समाज को किस तरह प्रभावित करती हैं? हमें सिर्फ दो चीजें बतानी है, ठीक है। क्या है, बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाएं मनुष्य समाज के लिए विनाश का साक्षात रूप बनकर आती हैं। क्यों? देखिए, खाने की चीजें नहीं मिलती, खाने का सब कुछ गीला हो चुका होता है, ईंधन नहीं मिलता क्योंकि आप जलाने के लिए लकड़ी भी आपको सूखी नहीं मिलेगी, फिर आपके लिए पीने का पानी नहीं होता क्योंकि चारों तरफ गंदा पानी भरा होता है, रहने के लिए सूखी जगह नहीं होती क्योंकि चारों तरफ पानी है। तो ये ऐसी चीजें हैं जो मनुष्य के लिए बहुत ही विकराल स्थितियां पैदा करती है। जिस क्षेत्र में बाढ़ आती है वहां का निचला हिस्सा जल जमाव के कारण रहने, आने जाने तथा कोई भी कार्य करने लायक नहीं रह जाता। जो निचला एरिया जहां पानी भरता है वहां इतना ज्यादा, आप सुन लीजिए, पानी रहता है तो कीचड़ होगा, गंदगी होगी, मतलब आप किसी भी कोई भी काम उस जगह पर आप नहीं कर सकते हो। बाढ़ का पानी जितना अधिक समय तक जमा रहता है, आम लोगों के जीवन में उतनी अधिक कठिनाइयां पैदा होती हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि जितना पानी इकट्ठा रहेगा जितने टाइम तक, बीमारियों के फैलने के खतरे भी उतने ही ज़्यादा हो जाते हैं। यह पानी जब हटता या उतरता है तब बाढ़ के दिनों से भी अधिक कष्टकारी वातावरण दिखाई देता है। अब जब जब तक पानी था तब तक भी आप परेशानी स्थिति में थे, और जब पानी उतर के खत्म हो जाता है तब वो स्थिति और ज्यादा बाढ़ के समय से भयानक होती है। कैसे? अब जो बाढ़ का पानी आया था वो अपने साथ बहुत सारी गंदगी लेकर आया था जो पीछे छोड़कर चला जाता है।
मिट्टी है, गाद है, ये सब कुछ छोड़कर जाता है, साथ ही ढेर सारी गंदगी छोड़कर जा रहा है। उसने सारा एरिया गीला कर दिया है, जो सूखी जमीन है नहीं, सारा कीचड़ ईचड़ भरा हुआ है, आपका सारा सामान के अंदर गंदगी भर चुकी है, आपका सामान सड़ रहा है, और फिर उस गंदगी की वजह से जो मच्छर मक्खी पनप रहे हैं वो बीमारियां फैलाएंगे। तो ये पानी के उतरने के बाद की स्थिति चलती है। तरह तरह की बीमारियां फैलती हैं। दूषित जल एवं खाद्य पदार्थों के उपयोग की विवशता मनुष्य को रोगी बना बनने पर मजबूर कर देती है। अब क्या है, पानी भी आपको गंदा पीने को मिल रहा है, खाना भी साफ नहीं मिल रहा है, तो पचास तरह की बीमारियां और हो रही हैं। बाढ़ से मकान धराशाही हो जाते हैं, जो मकान वीक रहते हैं, जो कच्चे रहते हैं, वो सब क्या होता है, ज़्यादा पानी भरे रहने से वो गिर जाएंगे, लोग बह जाते हैं, फसलें एवं पशु संसाधन नष्ट हो जाते हैं। फसलें तो पूरी तरह तबाह हो गई, जिनके पशु थे वो भी बहुत सारे मर जाते हैं। जैसे जैसे बैल, लोगों के यहाँ बैल है, गाय है, भैंस है, बकरी है, बहुत सारे लोग गाँव में पालते हैं ना, वो सभी जो हैं मर जाते हैं। इस प्रकार बाढ़ की आपदा मानव समाज को अनेक प्रकार के आर्थिक एवं शारीरिक नुकसान पहुंचाती है। तो इस तरह के ऐसे बहुत से हैं, भाई आपका सामान नष्ट हुआ तो वो आर्थिक तौर पे नष्ट हो गया, होता ना, आपको आर्थिक नुकसान हुआ। फिर उसके बाद शारीरिक नुकसान क्या है, खाने पीने को नहीं मिल रहा है, और उसके बाद आपको इतनी सारी परेशानियां ये अलग और झेलने पड़ रही हैं। हम्म अब है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन में क्या दिया है, बाढ़ के अतिरिक्त अन्य कौन सी प्राकृतिक आपदाएं हैं जिनसे मानव जीवन सर्वाधिक दुष्प्रभावित होता है, संक्षिप्त चर्चा कीजिए। अब देखिए यहाँ पर बहुत सारी प्राकृतिक आपदाएं आती हैं। प्राकृतिक आपदाओं का मतलब समझिए, जो प्रकृति के द्वारा हमको दी जाती है, जैसे बाढ़ है, ये बहुत ज़्यादा पानी बरसने से यानी अतिवृष्टि से बाढ़ आती है, तो ये प्रकृति द्वारा हुई। उसी तरह पानी अगर नहीं बस बरसे यानी कि अनावृष्टि हो जाए तो सूखा पड़ जाता है। बहुत ज़्यादा वेदर क्लाइमेट, गर्मी ठंडा हो तो तूफान आ जाता है, भूकंप आ जाते हैं, ऐसी बहुत सी ऐसी प्राकृतिक आपदाएं होती हैं। तो यही जो है ये आपदाएं हैं जो मनुष्य को कहीं ना कहीं प्रभावित करती हैं। अब कैसे करती हैं ये भी आप बताओगे। देखिए क्या है, बाढ़ के अतिरिक्त मानव जीवन को सर्वाधिक कुप्रभावित करने वाली प्राकृतिक आपदाएं भूकंप, सूखा, तूफान आदि हैं। इन सबसे भी मानव जीवन को व्यापक आघात पहुंचता है। अब देखिए जैसे भूकंप आएगा तो क्या होता है, मकान गिर जाते हैं ना, हमारे रहने की जगह खत्म हो गई, कितने लोग उसके नीचे मर जाते हैं, खाने पीने को नहीं मिलता क्योंकि सारी चीज़ें तबाह हो चुकी होती है, वैसी होती है। भूकंप धरती के कांपने की प्राकृतिक परिघटना है। पृथ्वी की आंतरिक प्लेटों में हलचल के कारण भूकंप आता है, हम सभी को पता है। इससे जन धन की भारी तबाही होती है। घर गिरते हैं तो जन उसमें बहुत सारे लोग मरते हैं, उनकी संपत्तियां नष्ट होती हैं तो धन की होती है। सूखा दूसरी प्राकृतिक आपदा है जो वर्षा की कमी के फलस्वरूप धरातलीय एवं भूमि जल को अत्यधिक विकट उपलब्धता और अनुपलब्धता के रूप में प्रकट करती है। जब सूखा होता है तो क्या होता है, जो पानी है जो भूजल पे, वो तो सूखे भूतल पे जो पानी होता है वो तो रहता ही नहीं है, लेकिन जो अंडर वाटर लेवल होता है पानी, वो भी इतना नीचे चला जाता है जो उसे हम प्राप्त नहीं कर पाते। तो ये स्थिति होती है सूखे की। तो जब हमारे पास पानी नहीं होगा पीने के लिए तो एक सबसे बड़ी मुसीबत, हमारे बहुत सारे क्रियाकलाप पानी पर डिपेंड होते हैं। फिर फसलों को पानी नहीं मिलेगा, सूखा पड़ जाता है, फसलें पैदा नहीं होती तो खाद्यान्न की कमी हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें होती है। इसमें पेयजल कृषि कार्यों के लिए जल तथा अन्य उत्पादक क्रियाओं पर अत्यंत प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। यानी कृषि कार्य नहीं हो गया, पीने का जल नहीं मिला और हमारे दिन जो प्रतिदिन के क्रियाकलाप होते हैं उनके लिए भी हमको पानी प्राप्त नहीं होता है। तूफान, अब आते हैं तूफान। तूफान दो प्रकार के होते हैं। तेज हवाओं से पैदा होने वाली वायुवीय तूफान, यानी कि बहुत तेज हवा से जो हवा चलती, बहुत तेज हवा चलती है, एक वो तूफान होता है, तथा समुद्री जल के अनियंत्रित होने से उत्पन्न समुद्री तूफान, जिसे सुनामी कहा जाता है। अब जैसे होता है हमारे धरती पे अगर भूकंप आता है, प्लेटें अगर टेक्टोनिक प्लेट्स अगर सरकती हैं तो क्या होता है, आपका कंपन होता है और जो है हमारे घर वर जो होते हैं वो सब तबाह हो जाते हैं। लेकिन जब यही तूफान, यही जो क्या कहते हैं भूकंप है, ये पानी के अंदर आता है तो सुनामी आती है। और ये सुनामी इतनी तेज आती है कि इसमें बहुत ऊंची ऊंची लंबी लंबी ऊंची ऊंची लहरें उठती हैं, जिसके कारण भी लोगों की तबाही होती है। तो ये दो तरह के तूफान रहते हैं। ये तूफान भी मानव जीवन को नष्ट कर देते हैं। इसका उदाहरण कुछ समय पूर्व ओडिशा में आए फेनिन के रूप में हमने सामने देखा। तो देखिए बहुत सारे तूफान आते हैं, आप अगर उठाकर सर्च करोगे तो ऐसे बहुत से तूफान आपको देखने को मिलेंगे। प्रश्न संख्या पंद्रह है, बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति में व्यक्ति को किस प्रकार उनसे लड़ने के लिए तैयार रहना चाहिए? इस जल प्रलय में पाठ के आधार पर अपना मंतव्य प्रकट कीजिए तथा बताइए कि इस पाठ को पढ़कर आपने क्या प्रेरणा ग्रहण करी। तो जैसे बाढ़ जैसी आपदाएं आए तो इसकी तैयारी हमें कैसे करनी है और इस पाठ को पढ़ने के बाद हमें क्या प्रेरणा मिलती है आपको ये बतानी है। तो इस पाठ में ऐसी बहुत सी तैयारियां बताई गई हैं जो बाढ़ के समय हम आने से पहले कर सकते हैं, ठीक है। और प्रेरणा क्या मिलती है कि ऐसी विपत्तियों में हमें घबराना नहीं चाहिए। बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति में व्यक्ति को उनका साहस के साथ सामना करना चाहिए। अपने अंदर हिम्मत बताए अगर आप बनाए रखेंगे तो कोई भी मुश्किल परिस्थिति हो उनसे लड़ने में आपको परेशानी नहीं आएगी। उसे अपने दैनिक जीवन में काम आने वाली आवश्यक वस्तुओं का प्रबंध कर लेना चाहिए। भाई आप साहस बना के रखोगे, अगर आपके अंदर हिम्मत हिम्मत रहेगी तो आपका दिमाग भी प्रॉपर वर्क करेगा। अगर आप डर जाओगे ना तो आपका दिमाग भी अच्छे से फंक्शन नहीं करेगा, आप प्रॉपर सोच ही नहीं पाओगे कि आपको करना क्या है। तो जब आप अपने अंदर साहस रखोगे तो जो आपकी डेली नीड्स हैं उनका प्रबंध आपको करना है, ताकि कुछ दिनों तक जीविका निर्वाह की समस्या उत्पन्न ना हो। जैसे कुछ समय के लिए हमको परेशानी आए तो हमें उसको फेस करने हमारे लिए आसान हो जाए।
बाढ़ के पानी से फैलने वाली संक्रामक बीमारियों के प्रति सतर्क रहना चाहिए। बाढ़ जब अपने साथ पानी लाता है तो वो पानी बहुत ही गंदा होता है और साथ ही साथ पानी से बीमारियां भी बहुत फैलती हैं। तो वो बीमारियों के बारे में आपको अच्छे से पता होना चाहिए और उनका निवारण के लिए तैयारी आपको पहले कर लेनी चाहिए। बाढ़ को रोकने संबंधी दीर्घकालिक योजना पर भी अपने संबंधियों एवं मित्रों से चर्चा तथा इस दिशा में आवश्यक प्रयास किए जाने चाहिए। आप अगर किसी ऐसे एरिया में रहते हैं, जैसे आप किसी नदी के पास में रहते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, बाढ़ आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं या आपके एरिया में ज़्यादा बाढ़ आती रहती है, तो आप इसको कैसे परमानेंटली रोक सकते हो कि आपके एरिया में पानी ना भरे, इसकी भी योजना आपको बनानी चाहिए। इस जल प्रलय पाठ के आधार पर कहा जा सकता है कि मनुष्य को हमेशा दूसरे मनुष्यों की समस्याओं का समाधान करने में अपना योगदान करना चाहिए। देखिए भाई, हम परेशानी में हैं, हमने अपना निवारण कर लिया, अगर दूसरे ने नहीं किया तो हमें भी उसकी हेल्प करनी चाहिए। इस पाठ में हमें परमार्थ भावना अपनाने की प्रेरणा मिलती है तथा आपदा के समय दूसरे मनुष्यों की सहायता करने का भाव मन में आता है। यानी कि यहाँ पर बताना है कि हमें जहाँ एक तरफ अपने अंदर साहस रखनी है, हिम्मत रखनी है, घबराना नहीं है, इस मुश्किल स्थिति से सामना करना है, तो वहीं दूसरी तरह हमें दूसरों की सेवा करने का भाव भी अपने अंदर पैदा, जैसे हमारे लेखक ने किया था, जब बाढ़ आई थी तो वो दूसरों दूसरे क्या कहते हैं गए थे ना एरिया में हेल्प करने के लिए। तो ये हमारे अंदर ये भाव रखता है कि हम अगर केपेबल हैं और दूसरे की मदद कर सकते हैं तो हमें करनी चाहिए। तो ये प्रेरणा मिलती है इस पार्ट से। तो इस पार्ट के सभी प्रश्न हमने यहाँ खत्म कर दिए, सब कुछ अच्छे से हमने कंप्लीट किया। देखिए कितने सारे प्रश्न बने ना जो हम सोच नहीं सकते थे। इसी तरीके के प्रश्न आते हैं एग्जाम में जिन्हें हम सोच नहीं सकते, तो इनके आंसर्स हम अगर बना ले रहे हैं तो समझ लीजिए कोई भी क्वेश्चन आ जाए आंसर बनाने में दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अभी इसके और भी चैप्टर बाकी है ना, दो चैप्टर्स और बाकी है, तो उन्हें भी हम जल्दी लेकर आएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के एम आई क्यूज के साथ में। Thank you for watching, bye bye.